अगर पाकिस्तान भारत का दुश्मन न होता तो क्या होता? जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का ps study YouTube channel पर। तो जैसा कि आप सभी ने अभी हेडलाइन में देखा कि अगर पाकिस्तान भारत का दुश्मन न होता तो क्या होता? दुश्मन न होता तो दोस्त होता ऑब्वियसली। चलिए, ये तो हो गई एक मजाक की बात। भारत ही नहीं, यानी सिर्फ पाकिस्तान ही भारत का दुश्मन नहीं है, बहुत सारे देश हैं। चीन सबसे बड़ा दुश्मन, उसके अंडर यानी उसके सपोर्ट से ही पाकिस्तान भारत पर हमला करता है, भारत पर वॉर करता है, भारत का दुश्मन है, अदरवाइज उसकी क्या मजाल जो भारत के सामने खड़े खड़ा भी हो सके। ठीक है, ओके, इतनी बात तो आप सभी को समझ आ गई। अब भारत ही नहीं बल्कि विश्व के अन्य देश भी एक दूसरे के दुश्मन हैं। तो देखो, हम सिंपल सा ये समझने की कोशिश करते हैं कि अगर पाकिस्तान भारत का दुश्मन न होता तो क्या होता। देखिए, सबसे बड़ी बात यहाँ पर हो जाती है कि जब हम दुश्मन की बात करते हैं तो बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे माइंड में रेज होने लगते हैं कि भाई लड़ाई नहीं होती, झगड़े नहीं होते, ये नहीं होता, वो नहीं होता। अब बस आप धीरे धीरे वीडियो में ये समझते चलना आगे तक कि हम कहाँ तक इस इसको इंटरकनेक्ट करते हैं और कहाँ तक इसको लिंक करके चलते हैं। ठीक है, तो सारी जानकारी आपको वीडियो मिलने वाली है और एक बात अंत में आपको बहुत ही अच्छी जानने को मिलेगी जिसका आप सभी जिसका आप सभी वेट करना और अंत तक वीडियो को देखना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर भारत पाकिस्तान भारत का दुश्मन न होता तो पहला है कि परमाणु बम नहीं बनाए जाते। परमाणु बम नहीं बनाए जाते तो पर्यावरण प्रदूषित नहीं होता, क्योंकि परमाणु बम बनाए जाते हैं तो पेड़ काटे जाते हैं, पेड़ काटे जाते हैं तो क्या होता है, पर्यावरण प्रदूषित होता है। तो परमाणु बम नहीं बनाए जाते, पर्यावरण प्रदूषित नहीं होता। दूसरा है, पर्यावरण को साफ करने के लिए बहुत सारे कन्वेंशन चलते हैं, वियना कन्वेंशन, पृथ्वी सम्मेलन, रियो डी रियो डी जेनेरो सम्मेलन, नैरोबी समझौता, ठीक है, और टोक्यो समझौता, बहुत सारे समझौते कराए गए, वो सब नहीं होते, समझौते नहीं होते। फिर उसके बाद एक्स्ट्रा टाइम जो लगाया जाता है वो नहीं लगाते। ठीक है, हमारे वैज्ञानिक हैं, देश हैं, वो यही सोचने में कि हम एक से आगे कैसे निकलें, तो इसमें बहुत सारा टाइम लगाते हैं, तो ये नहीं लगाया जाता। फिर है जनधन की हानि नहीं होती, ना ही जो निर्दोष जनता है वो मरती, और ना ही जन की हानि होती, ना ही धन की हानि होती, ना ही टाइम वेस्ट होता लोगों का। अच्छे काम में जो विकास विकास काम है विकास के, उनमें अपना टाइम लगाते। नेक्स्ट है बीमारियां नहीं होती, <clears throat> क्योंकि परमाणु बम बनता है तो बहुत सारी रेज निकलती हैं जो कि शरीर के लिए हानिकारक होती हैं, कैंसर जैसी बीमारियाँ। अब जब यहाँ पर परमाणु बम नहीं होते, ठीक है, क्या होता, जो ओजोन लेयर है वो उसमें डिप्लीशन नहीं होता, ओजोन लेयर डिप्लीट नहीं होती, तो पराबैंगनी किरणें पृथ्वी पर नहीं आती। जब पराबैंगनी किरणें नहीं आती तो बीमारी नहीं फैलती, बीमारी नहीं फैलती तो हॉस्पिटल जैसी सुविधाएँ नहीं चलानी पड़ती, है ना, और बहुत सारी सरकार को योजनाएँ न लानी पड़ती, इसमें बहुत सारा पैसा न सरकार को खर्च करना पड़ता, ठीक है। फिर है उसके बाद ओजोन छेद नहीं होता, पराबैंगनी किरणें नहीं आती, चाँद पर रहने के लिए हम घर नहीं देखते, ठीक है, क्योंकि साथियों पृथ्वी बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड हो चुकी है आज के टाइम में, आप जानते हैं इतना ज़्यादा पोल्यूशन हो चुका है कि सांस लेना भी दुश्वार हो रहा है। दिल्ली में तो पंद्रह वर्ष लोगों की आयु कम हो गई है अदर स्टेट के अकॉर्डिंग। तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर कि जो हमारी सो कॉल्ड विकसित सिटी है, जिनको हम नगरी नगर कह रहे हैं, उनमें क्या हाल है लोगों का। तो यहाँ पर साथियों हम आ, ये हमारी जो जीवन प्रत्याशा है, लाइफ टाइम इंडेक्स है, वो कम नहीं होता। लोग पहले सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ साल जीते थे, सौ से ऊपर ही जीते थे, लेकिन आज पचास ही साल लोगों का रह गया है, ठीक है। बहुत सारे एक्सीडेंट हो रहे हैं, पर्यावरण प्रदूषण से ही तो हो रहे हैं, बहुत सारी धुंध जमी रहती है, लोगों को खांसी जुकाम बहुत सारे इस तरह से, ठीक है। तो चाँद पर रहने की जगह नहीं ढूंढते। और यहाँ पर क्या है कि साथ ही युद्ध होते हैं, देखो युद्ध होते हैं तो उसके लिए युद्धाभ्यास करना पड़ता है, तो देशों को युद्धाभ्यास नहीं करना पड़ता, और युद्धाभ्यास नहीं करना पड़ता वो मैं आपको बाद में बताऊँगी, ठीक है। और युद्ध न होते तो युद्धाभ्यास नहीं करना पड़ता, बच्चे अनाथ न होते, युद्ध में कितने माता पिता को खो देते हैं बच्चे, तो वो नहीं होता, कितने घर उजड़ जाते हैं वो नहीं उजड़ते। उसके बाद है जीवन प्रत्याशा कम नहीं होती। अब नेक्स्ट है साथियों सिलेबस, इतना बड़ा सिलेबस ना होता, ठीक है। तो यही इंपॉर्टेंट बात थी आपको जो बतानी थी कि सिलेबस हमारा, अब देखो सिलेबस में क्या क्या पढ़ते हैं हम, कौन सा युद्धाभ्यास कब हुआ, उस युद्ध में कौन जीता कौन हारा, वो युद्ध कब हुआ, है ना, ये। फिर उसके बाद कौन सा युद्ध कब हुआ, कौन सा युद्धाभ्यास किन दो देशों के बीच होता है, किस युद्ध में किसकी मृत्यु हुई, किसने किस पर आक्रमण किया, किसने किस आक्रमण में कौन सा क्षेत्र कौन सा प्रांत जीता, बहुत सारा। इस युद्ध में कौन कौन था, कौन कौन सम्मिलित था, जैसे धुरी राष्ट्र मित्र राष्ट्र हम पढ़ते हैं, है ना, इसकी तरफ कौन था इस युद्ध में, उसकी तरफ कौन था, बहुत सारे क्वेश्चन जो हम पढ़ते हैं, ये सब नहीं पढ़ने पड़ते। हमारा सिलेबस है वो बहुत छोटा होता। आज हिस्ट्री है जिसको हम सिर्फ लड़ाई की वजह से ही जानते हैं, सिर्फ लड़ाई की वजह से ही पढ़ते हैं, तो हमारे पास हिस्ट्री नहीं होती, हिस्ट्री का हमारे पास एक्स्ट्रा सिलेबस नहीं होता।
है ना? फिर उसके बाद इकॉनमी इकॉनमी में भी बहुत सारी ऐसी दिक्कत समस्याएँ हैं जिनको हम पढ़ते हैं भाई कि भाई इस युद्ध में हमारा इतना पैसा गया, ये योजना हमने इतने पैसे की चलाई, ये योजना कब चलाई गई, किस वर्ग के लोगों के लिए चलाई गई, किससे राहत देने के लिए चलाई गई एक्सेट्रा एक्सेट्रा तो आप इतना समझ सकते हैं। बाकी आपके पास कोई पॉइंट हो तो आप कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो कैसी लगी ये भी आप कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। Thank you so much. जय हिंद।